जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। 15 जनवरी 2024 से और 13 फ़रवरी तक सूर्य का जो प्रभाव है वो tula rashi के लोगों के लिए बेहद ज़बरदस्त होने वाला है, क्योंकि आपको मिलने वाले हैं ऐसे ऐसे शुभ परिणाम जो आपके लिए इस सूर्य की कृपा से भाग्य को बदलने वाले साबित होने वाले हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं tula rashi के लोगों के लिए बनने वाले सूर्य बुध के बुधादित्य योग का प्रभाव, बाकी ग्रहों के साथ सूर्य की युति का प्रभाव और सूर्य के राशि परिवर्तन से अगला एक महीना 15 जनवरी से 13 फ़रवरी अगला एक महीना कैसा होने वाला है। तो ये जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं चैनल के साथ, क्योंकि यहाँ आपको अपनी राशि से जुड़ी हर एक जानकारी मिलती है। तो देखिए, जैसा कि आपको पता है कि सूर्य एक राशि में एक महीने के आसपास रहता है और इस तरह से वो सभी बारह राशियों में एक साल में पूरी यात्रा अपनी पूरी कर लेते हैं। और सूर्य क्या है? सूर्य हमारे पिता के कारक हैं, आत्मा के कारक हैं, सफलता के कारक हैं, नेतृत्व गुण देते हैं। सरकार के भी यही कारक माने जाते हैं और अधिकारियों के भी, क्योंकि सूर्य एक ऐसे ग्रह हैं जिनको आप प्रत्यक्ष रूप से देख सकते हैं। राजा हैं ग्रहों के, तो नाम देंगे, प्रतिष्ठा देंगे, मान्यता देंगे। इसलिए सूर्य का हमारी कुंडली में मजबूत होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जिसका सूर्य मजबूत है ना, वो नेतृत्व का गुण रखता है, वो सिंहासन पर बैठा होता है। अब 15 जनवरी को सूर्य का राशि परिवर्तन है, जो कि makar snkranti के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि सूर्य मकर राशि में इस दिन प्रवेश करेंगे और makar snkranti का पर्व उसी दिन होता है जिस दिन ये सूर्य का राशि परिवर्तन है, जो कि 15 तारीख को है। अब इस दिन पर भगवान सूर्य की पूजा करना बहुत ही ज़्यादा अच्छा माना जाता है, क्योंकि भगवान सूर्य की पूजा करने से भगवान सूर्य का आशीर्वाद उनको प्राप्त होता है। तो इस दिन किस इस दिन से अगला एक महीना tula rashi के लोगों के लिए कैसा रहेगा और सबसे बड़ी चीज़ है कि आप सूर्य को कैसे मजबूत कर सकते हैं, क्योंकि सूर्य का हर एक व्यक्ति की कुंडली में मजबूत होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सूर्य राजा है और राजा अगर मजबूत है तो बहुत ज़्यादा शुभ उसको रिजल्ट मिलेंगे, सब कुछ उसके फेवर में होगा। अब चलिए हम यहाँ बात करें हैं tula rashi की। तो tula rashi के लोगों की देखिए अगर बात करें तो ये क्या करते हैं, ये आपके चौथे भाव को प्रभावित करते हैं, यानी ये आपके चौथे भाव के आ, आ, स्वामी हैं। और इस दौरान सूर्य विलासिता, संपत्ति, वाहन, माँ से संबंधित चीज़ों को ज़्यादा ध्यान देने वाले हैं। संपत्ति के लेन देन पर भी इस दौरान tula rashi के जातक बहुत अच्छे विचार कर सकते हैं। आपको अगर संपत्ति खरीदनी है या संपत्ति बेचनी है या अपने वाहन को अपग्रेड करना है, यानी कि आपको आपके पास वाहन है लेकिन आप उसको बेचकर दूसरा खरीदना चाहते हैं, अपग्रेड करना चाहते हैं, तो उसके लिए ये एक महीना बहुत अच्छा है।
ये ध्यान रखना लेकिन आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा कि आपको अपने माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। माता का स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है थोड़ा बहुत, जिससे तनाव आपको हो। लेकिन अगर मैं बात करूं आपके करियर के बारे में, आपकी संपत्ति के बारे में, तो वहाँ चीज़ें ज़्यादा अच्छे से दिख रही हैं, क्योंकि tula rashi में आपका चौथा भाव है। चौथे भाव में आपके लिए जो चीज़ें हैं वो काफ़ी अच्छी रहने वाली हैं। आप बहुत से मुद्दे हैं जिनको प्रभावित भी कर पाएंगे, इस बहुत सारे मुद्दों पर आप ध्यान देने वाले होंगे। और इस समय 31 जनवरी तक बुधादित्य राजयोग भी बनेगा, क्योंकि बुध तो 7 जनवरी को ही यह राशि बदल कर आ जाएंगे और 7 जनवरी को यहाँ बुधादित्य राजयोग बन जाएगा। अब ये जो बुधादित्य राजयोग है ये बनेगा यहाँ अट्ठारह नहीं पंद्रह जनवरी तक ये बुधादित्य राजयोग बनेगा और इस योग का जो प्रभाव है वो आपको बेहद शुभ देखने को मिलेगा, क्योंकि ये बनने वाला है आपके यहाँ चौथे भाव में। तो इस जो ये जो परिवर्तन है ये क्या करेगा, ये आपके मामा हो गए, आपके चाचा हो गए, आपके भाई बहन हो गए, उनके साथ आपके रिश्तों को संवारने का काम करेगा। अगर किसी भी तरह की कोई दिक्कतें चल रही थी तो वहाँ इन सभी लोगों के साथ आपके रिश्ते सुधरेंगे, रिश्तों को संवारने का काम करेंगे। यहाँ तक कि आपके प्रेम जीवन के लिहाज से भी मैं कहूँगी ये समय बहुत उत्तम दिखाई दे रहा है मुझे, जहाँ आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। अगर आप व्यवसाय करते हैं, व्यावसायिक हैं, आप व्यवसाय के क्षेत्र से जुड़े हैं, तो इस दौरान आपको थोड़ा कम लाभ होगा, लेकिन लाभ ज़रूर होगा, क्योंकि इस समय कोई ऐसा व्यक्ति हो सकता है जो आपके पीछे खड़ा होकर आपकी चीज़ों को नेगेटिव करने का प्रयास कर रहा है, यानी जो आपके काम को पीछे धकेलने का कार्य कर रहा है। तो ऐसे व्यक्तियों से आपको बचकर रहना होगा। इस समय आप विदेश से जुड़े हुए कुछ कामों से जुड़ सकते हैं और वहाँ से आपको बहुत अच्छे रिटर्न मिलने के भी योग बने हुए हैं। आगे भी आप कुछ ऐसे नए व्यापारिक सौदे कर सकते हैं जो आपको अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर पाएंगे। इस दौरान आप अगर अपने करियर से संबंधित संबंध में विदेश में स्थानांतरित होना चाहते हैं तो ये समय बहुत उपयुक्त होगा। ये एक महीना बहुत उपयुक्त होगा विदेश जाने के लिए, क्योंकि विदेश जाने के योग बन रहे हैं, अपनी इच्छाओं को पूरा करने के योग बन रहे हैं। आपको संतुष्टि मिलेगी अपनी नौकरी में भी, जो आप जॉब कर रहे हैं ना उसमें आपको संतुष्टि मिलेगी, उसमें विकास कर पाएंगे, कामयाबी हासिल करेंगे। और इस समय अवधि में देखिए, यहाँ बस आपको एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखनी है कि जीवन साथी के साथ कुछ छोटी-छोटी बातों को लेकर विवाद हो सकता है, बहस हो सकती है। अब जब बहस हो और उनको आप अगर ना रोकें तो वो बड़ी हो जाती हैं, तो उनको थोड़ा सा आपको देखना होगा। मुमकिन है आपको अपने परिवार में चीज़ों को समझने की आवश्यकता है कि चीज़ों को समझें, रिश्तों पर नज़र डालें। अपने रिश्तों पर अगर आप नज़र डालेंगे तो चीज़ों को मैनेज कर पाएंगे और साथ में जो मतभेद हुए हैं उनको दूर करने का प्रयास कर पाएंगे। इस गोचर के दौरान आपको अपने पार्टनर के साथ ज़्यादा से ज़्यादा सामंजस्य बनाकर रखना है।
क्योंकि जब आपके घर का माहौल अच्छा होगा, पार्टनर के साथ आपकी स्थितियाँ अच्छी होंगी, तो आप हर एक चीज़ पर अच्छे से ध्यान दे पाएंगे। तो ऐसा नहीं कि हमेशा ये चीज़ें रहेंगी, लेकिन आपको थोड़ा जब भी ऐसी चीज़ें होती हैं तो आपको थोड़े से ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। आपके स्वास्थ्य की अगर मैं बात करूं तो आपके स्वास्थ्य में ऐसी कोई बड़ी दिक्कतें नज़र नहीं आ रही हैं। यहाँ आ, माता का स्वास्थ्य ज़रूर प्रभावित हो रहा है, लेकिन आपका स्वास्थ्य जो है वो ठीक रहने वाला है। स्वास्थ्य संबंधी ऐसी कोई दिक्कतें नहीं हैं। लेकिन ये आपके ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं और ग्यारहवां भाव कौन सा होता है? लाभ का भाव होता है। यानी लाभ का स्वामी आपके चौथे घर में आ रहा है, जो आपके परिवार का घर है। तो आपका जो कुटुंब है उसके ज़रिए आपकी इनकम बढ़ने के चांसेस हैं। आपका जो घर परिवार है, अगर आप अपने किसी ऐसे व्यवसाय से जुड़े हैं जो पारिवारिक व्यवसाय है, जो पैतृक व्यवसाय होता है, तो उस कार्य में ज़्यादा चांसेस हैं कि आपके लिए स्थितियां ज़्यादा मजबूत होंगी, आप अच्छी डील ले पाएंगे। आप अगर कोई आपका एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम है तो आपको बहुत अच्छे यहाँ रिजल्ट प्राप्त होने वाले हैं। अब देखिए सूर्य किन चीज़ों के कारक हैं। सूर्य मैंने कहा नेतृत्व का गुण देते हैं, तो राजनीति से जुड़े लोगों के लिए भी अपनी बातों को आगे बढ़ाने का मौका मिल सकता है। और सर ये सरकार के भी कारक हैं। तो उन स्टूडेंट की मैं यहाँ ज़रूर बात करूँगी जो आ, सरकारी जॉब प्राप्त करने के लिए मशक्क़तें कर रहे हैं, उनके लिए इस एक महीने के अंतराल में ज़रूर कुछ ना कुछ ऐसी खुशखबरी ज़रूर मिलेगी जो आपसे, आपकी गवर्नमेंट जॉब से जुड़ी हुई होगी। तो उस खुशी के लिए आप बहुत अधिक उत्साहित भी होंगे और ये खुशी आपके लिए आपके सपनों को साकार करने वाले राह पर आपको लेकर जाएगी। ये ऐसी चीज़ें आपके लिए होने वाली हैं। सूर्य पिता के कारक हैं। अपने पिता के साथ अपने संबंधों को मधुर बनाकर रखें, क्योंकि यहाँ आपको अपने पिता के सपोर्ट की आवश्यकता होगी और उनका सपोर्ट आपको मिलेगा जब आप सूर्य को मजबूत रखेंगे। मैंने कहा था कि सूर्य को मजबूत रखना बहुत ज़रूरी होता है और सूर्य बहुत आसानी से मजबूत हो जाते हैं। आपको क्या करना है, सिर्फ आपको सुबह को एक लोटा जल सूर्य को देना है। ये हर कोई कर सकता है, बिना किसी को पूछे, बिना किसी को दिखाए। सूर्य को मजबूत करना हर किसी के लिए ज़रूरी है। इसलिए आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग सुबह सूर्य को जल देते हैं। इससे आपके चेहरे पर तेज भी आता है, इससे आपके चेहरे पर तेज आता है और साथ में आपके जो कार्य हैं वो बनता है, पिता के साथ मजबूती आती है और आपका जो व्यक्तित्व है वो निखरता है। तो इस एक कार्य को आपको ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि tula rashi के लोगों के लिए अगले एक महीने में चौथे भाव में ये आपके परिवार को मजबूत करने का कार्य करेंगे शुक्र जो सूर्यदेव हैं। और साथ ही लाभ के स्वामी हैं, तो लाभ के स्वामी को मजबूत करेंगे तो लाभ तो होगा ही होगा, फिर चाहे आप किसी भी काम से जुड़े हुए हों। तो दोस्तों और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।